Hello everyone, welcome back to my channel PreetiPranav और मैं हूं प्रीति। आज मैं एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में आपके साथ में डिस्कस करने वाली हूं जिसको यूज़ करके या जिसके बारे में जानकर आप लोग मुझे बहुत सारा thank you बोलने वाले हो। आप में से बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि दी हमें टैन हो गया है, हम क्या करें, हमारी शादी होने वाली है, कोई अच्छा फेस पैक बताओ, मुझे गोरा होना है, कोई अच्छा फेस पैक बताओ, मुझे पिंपल्स हो रहे हैं, इसके लिए कोई अच्छा फेस पैक बताओ। इतनी सारे स्किन प्रॉब्लम्स पूछते हो। साथ में ये भी पूछते हो कि दी मार्केट का कोई पैक बता दो, क्योंकि हम बिजी रहते हैं, हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम डी I Y कर सकें या होममेड बता सकें। तो मैं एक इतना अच्छा नेचुरल फेस पैक के बारे में आज आपके साथ में बात करने वाली हूँ। मेरा फेवरेट ब्रांड है, नेचुरल ब्रांड है, उसका एक बहुत ही अच्छा फेस पैक मेरे हाथ लगा है जो कि है अभी फ़िलहाल मेरे हाथों में ही। ये है पवित्रा स्किन केयर का face and body ubtan. Ubtan word ही मुझे बिल्कुल खुश कर देता है because ubtan एक ऐसी चीज़ है जो कि हमारे पूर्वज यूज़ किया करते थे अपनी स्किन को और अपनी बॉडी को एनहांस करने के लिए और और खूब और और खूबसूरत बनाने के लिए। तो ऊबटन जब मैंने इस फेस पैक पे देखा तो मैंने कहा ये तो चाहिए और इसको यूज़ करना है मुझे और आप लोगों को बताना है, क्योंकि मुझे मेरे दोनों चैनल्स पर, मेरे व्लॉग चैनल पर भी और यहाँ भी आप लोग बहुत बार पूछते हो कि जो मैंने अभी आपको बताया कि हम वर्किंग हैं और हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम फेस पैक्स बना के रख सकें या बनाकर यूज़ करें। तो ये आपके लिए बेस्ट है, कंप्लीट नेचुरल है, कंप्लीट आयुर्वेदिक है, सारे इंग्रेडिएंट्स बिल्कुल नेचुरल है। तो अब चलिए इस प्रोडक्ट के बारे में बात करते हैं। ये है पवित्रा स्किन केयर का फेस एंड बॉडी ऊबटन और लिखा हुआ है फील सिल्की एंड रियली में इसे यूज़ करके जो स्किन और बॉडी होती है इतना अच्छा फील होता है, एकदम सिल्की स्मूथ सा फील होता है। और उसके बाद में इसके चार पॉइंट्स लिखे हुए हैं जिसमें कि लिखा है एक्सफोलिएट्स, जो कि आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करता है, मैंने भी ये फील किया है। टोन करता है आपकी स्किन को, मतलब आपका जो स्किन टोन है उसे और अच्छे से एनहांस करता है, आपके टेक्सचर, स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव करता है और इसके साथ ही साथ आपके स्किन को रिफ्रेश बनाता है। चार पॉइंट्स लिखे हुए हैं और चारों पॉइंट्स से मैं सहमत हूँ because मैं इसे बहुत बार यूज़ कर चुकी हूँ। I think मैं इसे चार या पांच बार अपने फेस पर यूज़ कर चुकी हूँ और अपने नेक पर यूज़ कर चुकी हूँ and I am so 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 happy इसके रिजल्ट से। और इसमें है सैफरन और टर्मरिक, ये दो इंग्रेडिएंट्स इस पर्टिकुलर जो प्रोडक्ट है इसके मेन इंग्रेडिएंट्स हैं एंड ये है for all skin types including sensitive skin. यहाँ पर रिटर्न है कि सेंसिटिव स्किन के लिए भी ये जो ऊबटन है ये बहुत ही अच्छा है। ये आउटर पैकेजिंग के फ्रंट में लिखा है। Then उसके बाद में यहाँ पर लिखा हुआ है not tested on animal और उसके बाद लिखा हुआ है certified by authentic Ayurveda and उसके बाद में वही सारी चीज़ें, enhance glow, smoothen texture, improve skin tone, cleanses skin, act as skin tonic.
एज स्किन टॉनिक ये एक्ट uh, करता है फॉर ऑल स्किन टाइप। इसके बाद में पीछे भी वही सारी चीज़ें दी हुई हैं, ब्रांड्स, इस पर्टिकुलर ब्रांड के बारे में कुछ लिखा हुआ है। तो इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट में जैसे कि मैंने आपको बताया सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है। फर्स्ट इंग्रेडिएंट है रेड लेंटिन, सेकंड इंग्रेडिएंट है turmeric powder, orange peel powder, इसके अलावा लोध powder, rose powder, jasmine powder और सैफरन पाउडर। वो सारी चीज़ें, ये सारे इंग्रेडिएंट्स इस पर्टिकुलर जो प्रोडक्ट है इसमें है। एंड इसकी जो शेल्फ लाइफ है वो होती है थर्टी मंथ की। एंड मेरे ख्याल से थर्टी मंथ सफिशिएंट होते हैं। कई बार मेरे साथ भी ऐसा होता है, मैं कोई फेस पैक लाती हूँ और मैं बहुत दिनों तक उसे भूल जाती हूँ। तो इसका शेल्फ लाइफ इतना ज़्यादा है, थर्टी मंथ मतलब दो साल से भी ज़्यादा, ढाई साल ऑलमोस्ट। तो ढाई साल तक ये रखा रहेगा तो जाहिर सी बात है आप ख़त्म कर ही लेंगे और ये एक्सपायर भी नहीं होगा। ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी। इसका जो रिटर्न प्राइस है वो है four fifty rupees and I think Amazon या फ्लिपकार्ट पे इस पर कुछ तो ऑफर था। मैं जो लिंक्स है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब ये तो थी सारी आउटर पैकेजिंग। अब मैं आपको इसको ओपन करके दिखाती हूँ। ये देखिए आउटर पैकेजिंग कुछ ऐसी है इस पर्टिकुलर ऊबटन की। आप देखिए मैंने इतना फिनिश किया, जैसा कि मैंने आपको बताया मैं चार से पांच बार इसे यूज कर चुकी हूँ। बिल्कुल थोड़ा थोड़ा आपको लेना है और वो ही सफिशिएंट हो जाता है। किस चीज़ के साथ इसे मिक्स करना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। इस फेस पैक की सबसे अच्छी चीज़ मुझे ये लगी कि ये पाउडर्ड फॉर्म में है। जनरली क्या होता है, जो जो फेस पैक क्रीम के फॉर्म में या लिक्विड फॉर्म में आते हैं उनके ख़राब होने के, उनमें इन्फेक्शन और बैक्टीरिया होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। लेकिन क्योंकि ये पाउडर्ड फॉर्म में है तो ये बहुत सेफ है और इसकी शेल्फ लाइफ को ये मेंटेन करके रखेगा। तो ये सारी है इसकी आउटर पैकेजिंग। पीछे भी इसका डायरेक्शन लिखा है, इंग्रेडिएंट्स लिखे हुए हैं और पीछे इसका प्राइस और इसकी शेल्फ लाइफ दोनों चीज़ें लिखी हुई हैं। तो अब मैं आपको बता दूं, मैंने इसे जैसे कि आपको बताया चार से पाँच बार यूज़ किया है। एक बार मैंने इसे सिंपल पानी के साथ में मिक्स करके यूज़ किया था, एक बार मैंने इसे एलोवेरा जेल के साथ में मिक्स करके यूज़ किया था और दो बार मैंने इसे जो कच्चा दूध होता है उसके साथ में मिक्स करके यूज़ किया था। तो मेरा मानना ये है जितने अच्छे इंग्रेडिएंट के साथ में आप इसे मिक्स करके यूज़ करेंगे आपकी स्किन के लिए उतना ज़्यादा अच्छा होगा ये। तो चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ मैंने इसे यूज़ कैसे किया था।
सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है मेरा ये ऊबटन का पैकेट। आप पैकेजिंग फिर से क्लोजली देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी पैकेजिंग है इसकी। और अब मैं इसे ओपन करूँगी और बिल्कुल थोड़ा सा लूँगी अपने कंटेनर में, ये जो छोटी सी कटोरी है इसमें। और अगर आपको फुल बॉडी में लगाना है तो आप और ज़्यादा भी ले सकते हैं। एंड और आप चाहें तो आप इसे बेसन के साथ में मिक्स करके भी लगा सकते हैं, because इसमें बहुत अच्छे अच्छे हर्ब्स हैं जो कि बेसन के साथ भी मिक्स करके अगर आप लगाएंगे तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होंगे। तो मैंने लिया है करीब इतना, मतलब आधा चम्मच के आसपास है। और इसमें मैं मिक्स कर रही हूँ रोज़ वाटर। आप चाहें तो आप पानी मिक्स कर सकते हैं, आप कच्चा दूध मिक्स कर सकते हैं, एलोवेरा जेल मिक्स कर सकते हैं, दही मिक्स कर सकते हैं, हनी, जो भी अच्छा लगता है आपको इसके साथ में मिक्स करने वाला इंग्रेडिएंट वो आप मिक्स कर सकते हैं। और इसे अच्छे से घोल करके इसका थोड़ा सा गीला पेस्ट बनाएं। थोड़ा गीला बनाने क्यों बोल रही हूँ मैं इसे, क्योंकि इसे बना करके आप अराउंड फिफ्टीन मिनट्स के लिए छोड़ दें, इसे थोड़ा सा गीला होने दें, क्योंकि जो हर्ब्स होते हैं वो जितना गीला होते हैं, जितनी देर तक आप उन्हें रखते हैं उनका जो असर होता है वो और उतना ज़्यादा होता है। मतलब गीला करके जितनी देर तक रखते हैं आप, अगर इसे एक घंटे तक के भिगो कर रख देंगे और उसके बाद लगाएंगे तो वो और ज़्यादा बेनिफिशियल होगा आपकी स्किन के लिए, क्योंकि जितने हर्ब्स हैं वो सारे गीले हो गए हैं और उनके जो बेनिफिट्स हैं वो आपकी स्किन में और अच्छे तरीके से अब्जॉर्ब होंगे। तो मैंने इसे करीब आधा घंटे घोल करके रख दिया था। उसके बाद अपने क्लीन चेहरे पर इसे आपको बिल्कुल अच्छे से इवनली अप्लाई करना है। और आपने जब इसे घोला था तब ये थोड़ा रनी कंसिस्टेंसी में था, लेकिन अगर आप इसे छोड़ देते हैं तो क्या होता है, सारे हर्ब्स पानी अब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो ये जो फेस पैक है ये अब रनी कंसिस्टेंसी में नहीं होगा, अब इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही परफेक्ट हो गई होगी और इसकी खुशबू ऑसम है, ऑसम। That's why मैंने आपको बोला कि आप इसे बेसन के साथ मिक्स करके भी लगा सकते हैं और ऐसे ही अगर लगाएंगे तो और भी अच्छी बात है। तो मैंने अपने फेस पर और अपने नेक पर बहुत अच्छे से लगा लिया और मैंने इसे अराउंड एट मिनट्स के लिए, आठ मिनट के लिए मैंने इसे अपने चेहरे पर छोड़ दिया था। मैंने इसे कम्प्लीटली अपने चेहरे पर ड्राई नहीं होने दिया था। जब वो हल्के हल्के गीला था, मतलब थोड़ा मुझे ड्राइनेस फील होने लग गई थी, तभी मैंने क्या किया, अपने हाथों को गीला करके और उसे इस तरीके से स्क्रब करना स्टार्ट कर दिया। That's why यहाँ पर ये एज स्क्रब भी वर्क करता है, क्योंकि जितने भी आपके dead skins, dead cells, black heads, white heads जो भी आपके स्किन में हैं, उन सारी चीज़ों को ये बहुत अच्छे से निकाल देगा जब आप इसे इस तरीके से स्क्रब करेंगे। तो मैंने अपने नेक पर और अपने चेहरे पर अच्छे से स्क्रब किया और फिर उसके बाद नॉर्मल जो टैप वाटर होता है उससे अपने चेहरे को वॉश कर लिया। सो, यहाँ मैं अपना फेस वॉश करके आ चुकी थी, फेस एंड नेक दोनों। और अब आप देखेंगे डिफरेंस मेरे फेस पे, एक अलग सा पीलापन होता है, एक अलग सी चमक होती है सुनहरी सी स्किन पे इसको यूज़ करने के बाद, मतलब फेस बहुत सुनहरा चमकता है। और इसे लगाने के बाद आप अपना मॉइस्चराइज़र लगा सकते हैं, नहीं तो आप अपना अगर एलोवेरा जेल लगाना पसंद करते हो तो एलोवेरा जेल लगा सकते हैं। मुझे बहुत ही अच्छा लगा इसे इसे यूज़ करने के बाद। जब आप अपनी स्किन टच करेंगे इसे यूज़ करके तो आपको एक अलग सी स्मूथनेस सी फील होती है और जो खुशबू है वो बरकरार रहती है।
बहुत ही ईजी प्रोसेस थी ना ये। और मुझे मालूम है आप में से बहुत सारे लोग हैं जिनकी लाइफ इतनी कॉम्प्लिकेटेड है कि उनको फेस पैक बिल्कुल सिंपल चाहिए, तो ये बिल्कुल simple yet very effective face pack है। क्योंकि जब मैंने इसे यूज़ किया तो अब मैं आपको बताती हूँ मैंने क्या क्या चेंजेस नोटिस किए। फर्स्ट थिंग, अगर आप इसे यूज़ कर रहे हैं तो you don't need any exfoliator या फिर किसी भी तरीके के स्क्रब की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जैसे कि मैंने जब इसे फेस पर लगाया था उसके बाद में छोड़ दिया था, फिर जब ये हल्का सा सूखा था तब मैंने अपने चेहरे को और अपने हाथों को गीला करके उससे अपने चेहरे को पहले थोड़ा सा एक्सफोलिएट किया मैंने और फिर उसके बाद में मैंने साफ़ किया। तो एक तीर से दो निशाने हो गए, एज फेस पैक भी इसने वर्क किया, एज एक्सफोलिएटर भी इसने वर्क किया। जब मैं अपना फेस वॉश करती हूँ इसे यूज़ करने के बाद तो मुझे मेरे फेस पर एक अलग सा सॉफ्टनेस सी फील होती है, बिल्कुल स्मूथ सा लगता है। जब मैं अपना हाथ फेरती हूँ बहुत ही अच्छा फील होता है, एकदम इवन सा फील होता है और एक अलग सी चमक आती है जो कि टर्मरिक और सैफरॉन की वजह से है। चेहरे पर एक अलग सा पीलापन, अलग सा चमक आती है। और एक मैं टिप आपको देना चाहूँगी, जैसा कि मैंने आपको बताया आप इसे rose water, plain water, aloe vera gel, milk, किसी भी चीज़ के साथ मिक्स करके लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप इसे रात में सोने से पहले, मतलब अपना नाइट टाइम रूटीन करने से पहले लगाएंगे और फिर यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन के लिए वो बहुत अच्छा होगा। मतलब अगर आप इसे डे टाइम पर लगाएंगे उससे I think three times better होगा अगर आप इसे अपनी नाइट टाइम रूटीन से पहले लगा रहे हैं तो, क्योंकि रात में आप इसे लगाकर अपना नाइट टाइम रूटीन करके सो जाएंगे तो ना ही पोल्यूशन होगा, ना ही यूवी रेज होंगे, आपकी स्किन रेस्ट करेगी और इस पर्टिकुलर जो फेस पैक है उसके जो गुडनेस है वो आपकी स्किन में और ज़्यादा अच्छे से वर्क करेगी। हफ्ते में आप तीन बार इस पर्टिकुलर फेस पैक को यूज़ कर सकते हैं और अपने फेस के साथ साथ अपने नेक के साथ साथ हैंड्स एंड लेग पर भी यूज़ कर सकते हैं। हफ्ते में तीन बार सफिशिएंट है एंड यूज़ करिए और फिर मेरे साथ में उसका रिजल्ट शेयर करना, और मैं श्योर हूँ कि आप लोगों को भी ज़रूर पसंद आएगा ये, क्योंकि मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद आया। सो, यहाँ रिव्यू वीडियो फिनिश होता है इस पर्टिकुलर स्किन केयर प्रोडक्ट पे जो कि हाई डिमांड पे था। तो I hope आपको ये पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। एंड प्लीज़ इस वीडियो को खूब सारा शेयर करें जिसे भी ज़रूरत है, चाहे किसी की शादी हो रही हो या फिर किसी को कुछ स्किन प्रॉब्लम है और उसने आपके साथ में डिस्कस किया है कि यार मुझे ये स्किन प्रॉब्लम है, तो आप उसके साथ में ये वीडियो शेयर कर सकते हैं, हो सकता है उनके लिए भी ये हेल्पफुल हो। सो, यहाँ फिनिश होता है ये वीडियो, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय बाय।